बेटा अब इस चैप्टर में जो हम पढ़ेंगे फोर्स के तीन लॉज ऑफ मोशन पढ़ेंगे और उनके बारे में समझेंगे कि कैसे हम डायरेक्शन, मैग्नीट्यूड और सब चीज़ों का पता कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले जो हमें टर्म यहाँ पे इंट्रोड्यूस करनी पड़ेगी, जो यूज करनी पड़ेगी, वो है इनर्शिया। अब ये बहुत ज़्यादा समझने की चीज़ है, ये वर्ड बहुत ज़्यादा टिपिकल और इंपॉर्टेंट है। What do you mean by word inertia? अगर अपन बात करें तो इनर्शिया होता क्या है, what is inertia? तो मैं आपको उसका एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल देने का प्रयास करता हूं, ठीक है। यह एक प्रॉपर्टी होती है किसी भी चीज़ की जो कोशिश करती है, एक प्रॉपर्टी किसी भी बॉडी की जो कोशिश करती है कि वो बॉडी उसी स्टेट में रहे। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं बहुत छोटा सा। मान लेते हैं कि एक कार है, भारी कार है, एम्बेसडर पुराने वाली जो कार होती है वो है, उसमें चार आदमी जा रहे हैं, ठीक है, एक ड्राइवर है, तीन जने और बैठे हुए हैं। अब चलते चलते रास्ते में गाड़ी खराब हो गई है and it need to be pushed. अब उसमें कहा गया कि साहब धक्का लगाओ उतर के। अब ड्राइवर साहब तो सीट पे बैठे हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बचे हुए तीन में से दो जनों ने धक्का लगाना चालू किया। आप इमेजिन कीजिएगा, उसको महसूस कीजिए जो मैं आपको बता रहा हूँ। उन लोगों ने ऐसे उस पर धक्का लगाना चालू किया। तो जब उन्होंने धक्का लगाना शुरू किया तो उनको बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ा उस धक्का लगाने में। क्यों लगाना पड़ा आप समझिएगा। जब उन्होंने स्टार्ट किया तो उनको एक बार उस चीज़ को मोशन में लाने में काफ़ी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ी, काफ़ी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ी। अब क्यों पड़ी ताकत लगानी, आप इस चीज़ को महसूस कीजिएगा। यहां मैंने लगा रहा हूं, ओ ऐसे लगा फोर्स, तेज फोर्स लगा। But once it started moving, एक बार जब वो स्टार्ट हो गई चलना, रुकी हुई से जब वो मूव करना चालू कर दी, तो जो वो फोर्स पहले लगा रहे थे उससे कम लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब जो तीसरा आदमी था वो भी आया और उसने कहा कि अब मैं भी धक्का लगाता हूं। अब जब गाड़ी मोशन में है, जब वो मोशन में चलने लग गई है, तब उसने फोर्स लगाना चालू किया और उसकी वेलोसिटी चेंज हो गई। अब मेरा आपसे क्वेश्चन है, आप इमेजिन करके देखिएगा जो मैं बोल रहा हूं कि वो दो आदमी जिन्होंने पहले धक्का लगाना चालू किया था उनको ज्यादा फोर्स लगाना पड़ा, या तीसरा आदमी जिसने चलती हुई गाड़ी में फोर्स लगाना चालू किया उसको ज्यादा फोर्स लगाना पड़ा। आप इमेजिन करके देखिएगा, ऐसे नहीं कि एकदम से कुछ भी आंसर बोल रहे हैं आप रैंडमली। थिंग is, जब उसने धक्का लगाना चालू किया तीनों ने, दोनों ने, तब उनको ज्यादा फोर्स लगाना पड़ा उस गाड़ी को रुकी हुई से स्टार्ट करने के लिए, या वो जो तीसरा आदमी जो चलती हुई गाड़ी में धक्का लगाने आ गया उसको ज्यादा लगाना पड़ा। जब आप महसूस करेंगे चीज को तो आपको आंसर अपने आप मिल जाएगा कि उस तीसरे आदमी को फोर्स कम लगाना पड़ा बनिस्बत किसके, बजाय किसके, इतना उन दोनों ने लगाया था।
ठीक है ना। तो यही है इनर्शिया। पहले वो क्या था, इनर्शिया ऑफ रेस्ट पे था, पहले वो इनर्शिया ऑफ रेस्ट पे था। अभी एक्सप्लेन करूंगा उस चीज को मैं। तो बॉडी चाह रही थी कि उसी इनर्शिया में रहे और वो नहीं हिलना चाह रही थी, but once it started moving, तो जब धक्का लगाना चालू किया गया तो दूसरे वाले को फोर्स थोड़ा कम लगाना पड़ा। अब इसका उल्टा एग्जाम्पल लेते हैं अपन। एक स्लोप है, मान लेते हैं एक स्लोप है, यहां पे गाड़ी आपने गलती से खड़ी कर दी और आप हैंड ब्रेक लगाना भूल गए, स्टार्टेड मूविंग। अब वो धीरे धीरे मूव कर रही है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एकदम से बहुत तेज स्पीड हो जाएगी, स्टार्टेड मूविंग। आप दुकान पे रुके, आपने दुकान पे रुके दो मिनट के लिए गाड़ी छोड़ दी ऐसे ही बिना हैंड ब्रेक लगाए, आपने सामान खरीदा, देखा तो सब गाड़ी चल दी, किसी ने बोला भाई साहब भाई साहब गाड़ी गई, अभी गाड़ी गई। अब आप भागोगे उसके पीछे, जैसे ही आप उसे रोकने की कोशिश करोगे, आप समझिएगा इस बात को, आप आगे जाके उसे रोकने की कोशिश करोगे तो ऐसा नहीं होगा कि आपने वहीं रोक दी, उसको आप ऐसे ऐसे धीरे धीरे करते हुए पीछे लेके आओगे, वो आएगी अपने आप, आप नहीं लेके आओगे, वो अपने आप आएगी, आपके बस में ही नहीं होगा उसको रोक पाना, आपके बस में ही नहीं होगा उसको रोक पाना। तो इसके लिए क्या किया जाए, मतलब क्या हुआ ऐसा और क्यों हुआ, अपन जरा इसके बारे में बात करते हैं। तो जब उसने ऐसे रोकने की कोशिश करी, ठीक है ना, तो उसने उसको रोक तो लिया, बट उसे थोड़ी सी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ी। लेकिन अब उससे थोड़ी देर बाद में उसको महसूस हुआ कि ज़्यादा देर वो नहीं रोक पा रहा है, ही shouted for the help, उसने किसी को मदद के लिए बुलाया। अब जो दूसरा आदमी आया, आके रुकी हुई गाड़ी को उसने रोकने का प्रयास किया या रोके रखा, रुकी हुई गाड़ी को ही अब की बार उसने रोक लिया। जैसे ही उसने रोका, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, ज्यादा ताकत किसको लगानी पड़ी, उस पहले आदमी को जो गाड़ी चलाता हुआ आ रहा था उसको रोकने के लिए, या फिर उस दूसरे आदमी को जिसने रुकी हुई गाड़ी को ही रोकने में उसका सपोर्ट किया। इसको भी आप अगर ढंग से महसूस करेंगे तो आपको एकदम से एहसास होगा कि जो रुकी हुई गाड़ी थी उसको रोकने में उसके लिए आसान था दूसरे आदमी के लिए, पहले वाले आदमी को ज़्यादा ताकत लगानी पड़ी। तो बेटा यही होता है inertia, it is all due to inertia. तो मैं आपको लिख देता हूं यहां पे इसकी डेफिनेशन क्या है, please note it down very properly and it is one of the very important concept. The property of the body to resist any kind of change in its state of rest or motion. मतलब भाई वो जो रुकी हुई है तो स्टेट ऑफ रेस्ट पे होगी, रुकी हुई है तो या स्टेट ऑफ मोशन में होगी, अगर वो चल रही है तो, तो वो अपोज करेगी किसी भी तरह का परिवर्तन अपने अंदर लेके आना, उसी चीज को अपन बोलते हैं इनर्शिया, ठीक है ना। अब कितने तरह का इनर्शिया होता है जरा उसके बारे में बात करते हैं।
पहला इनर्शिया ऑफ रेस्ट, ये कब होता है? When body is stationary. जब बॉडी स्टेशनरी होती है तब ऐसा होता है, ठीक है। दूसरा है inertia of motion when body is in motion. जब बॉडी मोशन में होती है तब ऐसा होता है कि उसे कहेंगे अपन इनर्शिया ऑफ मोशन में, ठीक है। तीसरा है इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। अब डायरेक्शन का मतलब क्या होता है आप समझिएगा। मान लीजिए आप कार में जा रहे हैं बैठ करके, और कार चलते चलते एकदम से जो ड्राइवर साहब हैं उनके आपके आगे साइड में ही बैठे हैं, आप बैठे हुए हैं साइड वाली सीट, सीट पे ही, जिसे अपन शॉटगन बोलते हैं, ठीक है। जैसे ही जब वो वहाँ बैठते हैं और गाड़ी चलना चालू होती है और ड्राइवर साहब ने गाड़ी को सपोज कीजिए एकदम से राइट में घुमाया, तो जो वो साइड में आदमी बैठा हुआ है, जो बंदा बैठा हुआ है, वो एकदम से क्या करेगा, लेफ्ट की तरफ घूम जाएगा। क्यों होगा आप महसूस करें, जब वो यूँ घूमता है तो वो जगह छोड़ के उससे बाहर जाने की कोशिश करेगा, बाहर निकलने की कोशिश करेगा। इसे कहते हैं इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, इसे कहते हैं इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, और ये यही चीज़ होती है, ठीक है ना। तो हमने देख लिया कि साहब इनर्शिया क्या होता है, दो तरह का होता है, तीन तरह का होता है, और उस पर क्या-क्या चीज़ें कैसे कैसे काम करती हैं, ठीक है ना। अब हमने ये क्यों पढ़ा, इसकी हमें क्या ज़रूरत पड़ी इनर्शिया की। न्यूटन ने इसमें काफ़ी अच्छा एक लॉ दिया जिसे फर्स्ट law of motion या फिर Newton's law of first law of motion बोलते हैं, या फिर बोलते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपन लॉ ऑफ इनर्शिया से और देखते हैं क्या वो कहना चाहता है उसके अंदर और क्या उसका एग्जाम्पल हम और यूज कर सकते हैं। Alright, Newton's first law of motion और Law of inertia. अपन बात करते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया की, क्या मतलब है इसका। तो बेटा पहले मैं आपको इसका इस लॉ का स्टेटमेंट लिख देता हूँ, फिर अपन थोड़ा सा उसको डिस्कस करेंगे कि वो कितना ज़्यादा सजग है, कितना वो है। It states that a body in motion will remain in motion and the body at rest will remain in rest until some external force is applied on it. जब तक कि हम इसमें एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाएंगे तब तक वो बॉडी अगर रुकी हुई है तो वो रुकी हुई रहेगी, अगर कोई बॉडी चल रही है तो वो चलती ही रहेगी। देखिए कितना सुनने में कितना फनी सा स्टेटमेंट लग रहा है, लेकिन ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन अगर इसको मैं मानने लगूं तो फिर तो चीज़ें बनेंगी ही नहीं, कुछ काम होंगे ही नहीं अगर हम सोचें तो। मतलब अगर कोई बॉडी है वो चाहती है रुकी रहे तो वो मतलब मैं बोलूँ चल तो चल पड़ी, ऐसा तो कभी होता ही नहीं है। या फिर मैं कहूँ कि एक पैडल साइकिल का मारी अपन ने, एक, एक पैडल साइकिल चलाया, साइकिल चलाना चालू किया अपन ने, आपने एक ही पैडल एक बार घुमाया और जैसे ही उसको घुमाया तो साइकिल कभी रुकेगी ही नहीं। It will keep on moving continue, आप कहीं से कहीं तक भी जा सकते हैं एक पैडल में, लेकिन ऐसा भी बिल्कुल नहीं होता है। अब इस केस में आप कैसे संभालेंगे इसको, कैसे एक्सप्लेन करेंगे? हालांकि होता क्या है, जब भी कभी साइकिल को अपन चलाना चालू करते हैं तो there is a opposing force called friction acting on it which tries to stop it. इसकी वजह से उस पर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? मैं दोबारा बताता हूँ। ये लॉ बोलता है कि अगर आपने साइकिल चलाना चालू किया और एक पेडल में तो पता नहीं आप कहाँ से कहाँ पहुँच जाएंगे, because it is saying कि एक बार बॉडी मोशन में आ गई तो मोशन में ही रहेगी। लेकिन ऐसा तो बेटा कभी कहीं नहीं होता है, आप कहीं भी देख लें ऐसा कहीं नहीं मिलेगा आपको कि ऐसा हो रहा हो। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए क्या तरीका बताया इसने, क्या, क्या चीज़ समझाई, फ्रिक्शन का उसमें रोल आया, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं इसमें क्या कहना चाह रहा है ये। इसको ही लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं अपन, मतलब ठीक है ना। अब इस पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे फिलोसफीज हैं जो हम इसके अंदर समझा सकते हैं और जिनको हमको समझना बहुत ज़रूरी है कैसे कैसे क्या क्या होगा, ठीक है ना। अब तीन चार एग्जाम्पल्स हैं इसमें जो फटाफट मैं आपको लेके समझाना चालू करता हूँ। लेट्स सी वो कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं।
इसमें एक चीज का ध्यान रखिएगा बेटा हमेशा कि इसमें कभी भी जो क्वेश्चंस आएंगे वो न्यूमेरिकल वाले नहीं आएंगे, ये सिर्फ डायरेक्शन बताएगा कि फोर्स किस तरफ लगेगा। तो जब भी कभी इसमें कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, हमें किस तरह से उसको अप्लाई करना है, क्या करना है, मैं उसका आपको एक बहुत बेसिक आइडिया दे देता हूं, जिससे कि आपको अच्छा लगेगा उसको समझना मैं क्या कहना चाह रहा हूं। ठीक है, इधर देखिए इस तरफ, जब भी कभी दो बॉडीज हैं, हमेशा दो बॉडीज से रिलेटेड होगी चीज़ ये, तो पहले इसमें एक ही टाइप का क्वेश्चन आएगा, type 1, and it is always related to two bodies. तो सबसे पहला, both the bodies are in same inertia, मतलब दो बॉडीज की बात कर रहे हैं तो पहले दोनों बॉडीज का इनर्शिया बिल्कुल सेम रहेगा, दोनों बॉडीज का इनर्शिया बिल्कुल सेम रहेगा। ठीक है, one of them changes its inertia. अब साहब क्या हुआ, जो एक है वो अपना इनर्शिया चेंज कर लेगी। देखिए इनर्शिया वर्ड को 3 बार यूज करेंगे अपन, ठीक है ना। और चौथा, another body remains in same inertia, मतलब सेम का मतलब जो पुराना इनर्शिया था उसी में वो बॉडी रह जाएगी, ठीक है ना। तो इनर्शिया वर्ड को 3 बार इस्तेमाल करना है, 3 बार इस्तेमाल करना है, 3 बार इस्तेमाल करना है, इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। आइए अब मैं बताता हूँ इस पर एक क्वेश्चन बड़ा शानदार सा, and let's try what does this question mean और क्या कहना चाहता है वो। आइए इस तरफ देखिए, Question 1, why does a passenger standing in a stationary bus falls backward when it starts moving. Question को समझिए पहले, सबसे पहले आप बस चलने लगी, बस खड़ी हुई है आराम से, बस में एक आदमी खड़ा हुआ है, बस एकदम से चल दी। तो आप इमेजिन कीजिए, आप जब स्कूल जाते हैं, कहीं बस में कहीं जाते हैं, कुछ होता है तो एकदम से ऐसा लगेगा आप पीछे गिर गए एकदम से। यही एग्जाम्पल अपन इस पर भी देख सकते हैं। आप बाइक पे बैठे हुए हैं, बाइक चल रही है, बाइक एकदम से कोई तेज रेस खींचता है तो आप पीछे बैठे चमक जाते हैं या डर जाते हैं और एकदम से पीछे की तरफ करते हैं, आपको पकड़ना पड़ेगा, जो ड्राइवर है उसको, जो चला रहा है गाड़ी उसको आपको पकड़ना पड़ेगा। ऐसा क्यों होता है? तो मैं यहाँ पे ये वाला एग्जाम्पल यूज करूंगा, इन तीनों को तीन बार वर्ड इनर्शिया यूज करूंगा। Let me write it for you. इस पे बॉक्स बना लीजिएगा बेटा, यूज वर्ड इनर्शिया 3 टाइम्स। अगर तीन बार आपने इनर्शिया को यूज नहीं किया तो गलत हो जाएगा। तो आइए इसका आंसर देखते हैं क्या होता है इसके हिसाब से। भाई बस जब खड़ी हुई थी तो आदमी जो है उसके साथ में उसमें खड़ा हुआ है, यानी कि बस जब स्टेशनरी है तो पर्सन जो है वो भी स्टेशनरी है। तो when bus is stationary, the person standing in it is in inertia of rest along with bus. जो आदमी उसके अंदर बैठा हुआ है या खड़ा हुआ है वो बस के साथ में ही वहीं पे, आ, बस जब स्टेशनरी थी तो इनर्शिया ऑफ रेस्ट में थी और आदमी जो है वो भी इनर्शिया ऑफ रेस्ट में ही रहेगा, ठीक है ना। तो देखिए मैंने एक बार इनर्शिया वर्ड यूज कर लिया इधर। दूसरा, एज बस मूव्स सडनली, जैसे ही बस ने सडनली मूव किया, it comes into inertia of motion. जैसे ही बस एकदम से मूव करी तो उसने इनर्शिया ऑफ मोशन पे आ गया एकदम से। But Person remained in inertia of rest. तीन बार इनर्शिया वर्ड यूज कर लिया मैंने। और हुआ क्या, रेस्ट का मतलब वो वहीं खड़ा रह गया, किसी ने धक्का नहीं दिया है उससे, उसके पैर के नीचे से जमीन आगे चली गई है, उसके पैर के नीचे से बस आगे चली गई है और वो वहीं रह गया है, तो उसकी वजह से वो पीछे की तरफ गिर गया है। तो just imagine this answer how I have explain तीन बार। Both the bodies are in same inertia, stationary है तो दोनों स्टेशनरी है। One of the changes inertia, bus का इनर्शिया चेंज हो गया, वो इनर्शिया ऑफ मोशन में आ गई, और जो पर्सन था he came into inertia, he remained in inertia of rest. तो एक ही बार में इसका आंसर आ जाएगा बिना रुके, सीधा सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन में।